कहानी ख़त्म। बच्चे को तो हम बाद में आके देखे, उसको तो देख भी नहीं, उसको तो देखने के लायक भी नहीं था। मुर्गा को जैसे आग में भूनते हैं वैसे भुना हुआ था, ढंग से नहीं देखे।
लेकिन ये मतलब बाई फोर्स, ये ज़बरदस्ती की बात है। बल्कि कई बार यहाँ के नागरिक लोग स्कूल के ऊपर से ग्यारह हज़ार गुजरा हुआ है, उसको हटाने के लिए अब मतलब दो सौ चार सौ बच्चे पढ़ते हैं, वहाँ से आप ग्यारह हज़ार गुजार दिए हैं।
बच्चों के मन में राष्ट्र के प्रति ऐसी और ध्वज के प्रति भावना आई कि वो झुका हुआ देख करके आंधी तूफान में वो झंडे को सीधा करने गया।
Ranchi के कांके थाना क्षेत्र के अरसंडे में छत पर तिरंगा झंडा लगाने के दौरान एक ही परिवार के तीन सदस्यों की करंट लगने से मौत हो गई। मृतकों में आरती झा, विनीत झा और पूजा झा शामिल हैं। पूजा और विनीत सगे भाई बहन एवं आरती दोनों की चचेरी बहन थी। वही घर में मातम पसरा हुआ है। gn bharat की टीम जब उनके घर पहुंची तो पता चला कि गलत तरीके से ग्यारह हजार वोल्ट का तार रेजिडेंशियल एरिया में गया था। मृतक के परिजन लोग तब इसका विरोध किए थे, लेकिन कोई अधिकारी उस समय माना नहीं। हालांकि उस गलती का नतीजा आज सामने देखा गया। वही हमसे बात करते हुए मृतक के पिता अपने आंसू रोक नहीं पाए। सुनिए क्या कुछ कहा उन्होंने।
चौदह अगस्त की बात है, सुबह सुबह सभी हर घर झंडा समझ के झंडा सुबह लगाया था, एक आगे तरफ एक पीछे तरफ, दो झंडा, एक खरीदे थे एक मिला था वार्ड के तरफ से, तो एक बोले आगे लगाओ एक पीछे लगाओ, वो इधर लगाया था। शाम के समय मौसम बहुत ख़राब हुआ था, एक बार हवा पानी बहुत तेज़ हुआ था, सारा छत पे तो पानी पड़ा ही हुआ था। ग्यारह हज़ार वोल्ट का तार बगल से पार हुआ है, वो झंडा हवा से झुक के उसमें टच हो गया। संजोग से वो लड़का ऊपर छत के पास ही था, झंडे के पास कैसे गया क्या गया ये जानते तब तो होता ही नहीं। झंडा के पास वो कैसे गया, काहे गया पानी शाम को अंधेरा में कोई पता नहीं लगता। झंडा को टेढ़ा देखा, वो वहाँ पहुँचा और उसी समय तेज हवा के चलते पूरा से झंडा सट गया। संजोग से उसको बचाने नीचे बच्ची लोग थी, उसका आवाज़ सुन के उसका रोना सुन के दौड़ा, एक सीढ़ी पे पकड़ा गई, उसको बचाने दूसरी बहन दौड़ी, उसको भी पकड़ा गई, उसको बचाने वाइफ बची, लेकिन वो <clears throat> अपनी लड़की को वहाँ नहीं पहुँच पाई, उससे पहले खींची तो फेंका गई, लेकिन वो बच्ची दोबारा से दौड़ के नहीं बेलना लेके गई, बेलना बेलना फेंका पड़ा था, लेकिन इतना बड़ा करंट बेलना से होगा, पूरा घर में करंट। तो माँ लोग दो लोग आए हुए थे कुसुम बिहार के, हमारे घर में बैठे थे वो लोग, कोई गेट को नहीं छुओ, कोई मत जाओ, सब चौकी पे बैठो, ये करो वो करो।
वो तो पल में सेकेंड भी नहीं लगा, सेकेंड भी नहीं लगा, सारा ख़त्म। एक पड़ोसी दौड़ के आया, उसको भी करंट मारा, वो फेंकाया। हम आए, हम संजोग से उसी समय आए थे, बुकरू में एक बी डी ओ साहब उनके यहाँ से लौट रहे थे। घर पहुँचे, देख रहे हैं चिंगारी फेंक रहा है गेट में, घर में, जिधर तिधर वेल्डिंग हो रहा है, ऐसा लग रहा है। क्या हुआ अब तो पता थोड़ी कि क्या हुआ। उस अवस्था में दौड़ के गए हम, गेट को छुए तो बहुत मामूली सा करंट हमको अर्थिंग का करंट के जैसा महसूस हुआ। उसके बाद अंदर गए, देखे मेरी बच्ची लोग पड़ी है। तुरंत लोग गाड़ी निकाला, उठा के ले गए हॉस्पिटल। कहानी ख़त्म। बच्चे को तो हम बाद में आके देखे, उसको तो देख भी नहीं, उसको तो देखने के लायक भी नहीं था। मुर्गा को जैसे आग में भूनते हैं वैसे भुना हुआ था, पूरा शरीर टेढ़ा हुआ का, उसका फोटो देखने का हिम्मत नहीं, तो उसका बॉडी भी ढंग से नहीं दिखे।
तो कहाँ ये चूक हो गया, मतलब इतना नीचे से ग्यारह हजार वोल्ट का करंट।
अरे एक तो टावर के लिए, एक टावर को बिजली देने के लिए रेसिडेंशियल एरिया से ग्यारह हज़ार का दस फीट आठ फीट की ऊंचाई पे तार,
एकदम सड़क से छत से छूता हुआ।
जी हरिओम, प्रणाम सर,
हाँ, एक फीट भी, एक फीट ज़्यादा से ज़्यादा दूर रहा होगा।
कैसे हैं सर?
वो पोल कितना दूर है, वो मकान से कितना दूर है वो पोल?
अरे नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं सर, आप आदेश सर बोलिए।
एक बीता भी नहीं है बीच में जगह।
इसका जिम्मेवार आप किसको ठहराते हैं?
चलिए ठीक है सर,
अब जिम्मेवार आप ठहराइए, हम अब किसको क्या ठहराएंगे, अब तो हम ख़त्म हो गया मेरा।
ठीक ठीक है,
जिम्मेदार तो सीधे तौर पर
क्या बोल रहे थे आप?
हेलमेट उतारने के
हमारा कहना है कि जिम्मेदार इस सीधे तौर पर सरकारी तंत्र है।
हम्म।
इसमें आप बिजली विभाग कह लीजिए, इसमें आप जिसका भी टावर है वो कंपनी कह लीजिए, ये लोग किसी की नहीं सुनते।
हाँ आइए।
हाँ, बस मनमौजी है, गरीब है तो उसकी आवाज़ नहीं सुनना है। तो जिम्मेदार सीधे सीधे पूरा का पूरा सरकारी तंत्र है।
अरे आज हुआ तो कोई अल्पसंख्यक
आप कहाँ रहते हैं?
हम यहीं पड़ोस में रहते
का ना,
तो जब ये लग रहा था तार तो उस समय आप लोग कुछ नहीं बोले?
हैं। विरोध किए थे ये लोग, कड़ा विरोध किए थे।
हम्म।
हाँ, नहीं कुछ नहीं, कोई सुनने के तो यहाँ स्कूल के
फिर भी नहीं,
अभी तक कोई सुनने
ऊपर से सर ग्यारह
कौन
नहीं देखने नहीं
हजार
सुनने को तैयार नहीं था?
आया,
नाम बताइए।
नाम कौन कौन थे यहाँ बिजली विभाग के अधिकारी उस समय? आप लोग किसको एप्लीकेशन दिए थे?
अभी तक कोई देखने तक नहीं आया है, कोई भी
उस समय कौन एस डी ओ था, दो हज़ार सोलह की बात हो तो लिखा हुआ है उसमें।
हाँ, लिखित उनको विरोध दर्ज कराया गया है, आपत्ति दर्ज कराई गई है, लेकिन ये मतलब बाई फोर्स ये ज़बरदस्ती की बात है।
देखने तक नहीं आया कि भाई क्या हुआ कैसे हुआ, नहीं हुआ।
बल्कि कई बार यहाँ के नागरिक लोग स्कूल के ऊपर से ग्यारह हज़ार गुजरा हुआ है, उसको हटाने के लिए आप मतलब दो सौ चार सौ बच्चे पढ़ते हैं, वहाँ से आप ग्यारह हज़ार गुजार दिए हैं और बोलते हैं हम नहीं हटाएंगे।
आप वहाँ देखिए ना, आठ फुट के नीचे जा रहा है, ग्यारह हजार आठ फुट के नीचे, वो दूसरे घर पे कनेक्शन देगा।
एक एस डी ओ साहब से हमारी जब बात हुई थी, तत्कालीन हो गया करीब बारह तेरह साल बाद पहले हम लोग किए थे, तो बी डी ओ को बोले थे कुछ भी कर लीजिए नहीं हटेगा, जैसे उनके पिता की प्रॉपर्टी है। मतलब समझ में नहीं आता है कि ये सरकार नागरिकों के लिए है कि किसके लिए है।
सरकारी संपत्ति है, सरकारी रोड है, सरकार सरकार पैसा देगी उसको हटाने के लिए, तार को हटाने के लिए। आपको क्या आपत्ति है स्कूल के सामने से तार हटा लें? इस आबादी से सटा के आप तार गुजारे हैं, ये हादसा तो फिर होगा।
जी सर,
ऐसा तो नहीं है कि आप आज तार काट दिए तो वहाँ तक लाइन आएगा, वहाँ तक होगा।
छोटा सा मंदिर है, वहीं
क्या चीज़
एक
से लाइन है सामने
टावर?
गार्ड वायर नहीं है।
से, अंदर घुसिए, मेरा गाड़ी दिख रहा है।
अब कि, किस किस चीज़ का टावर टावर है भैया?
शायद बी एस एन एल का।
B S N L का है।
वहाँ पूछिए ना वहाँ लोगों से कि कौन बच्चों लोग को करंट लगा, कौन बच्चों को करंट लगा था।
हम तो बी एस एन वालों को भी जिम्मेदार ठहराएंगे, हाँ, कि उनके अधिकारी भी मतलब इतने संवेदनशील नहीं हैं कि कभी भी भाई करंट है, जब भी तार गिरेगा हादसा होगा। नीचे से जब भी जाएगा, हम लोग का धार्मिक जुलूस, मुहर्रम है, ईद है, कभी भी है, कुछ भी बांस लेके बच्चा निकलेगा तो हादसा होगा। ये हादसे तो होते रहेंगे। एक भी तार के नीचे गार्ड वायर आप नहीं देखेंगे। मतलब अपने ही विभाग के विरुद्ध ये लोग काम करते हैं। जो गाइडलाइन है बिजली विभाग का कि जो भी सड़क से या आबादी से गुजरेगा नीचे गार्ड वायर रहेगा, कहीं नहीं, आप देख लीजिए।
तो अब आप क्या चाहते हैं, क्या मांग है आप?
अब तो चाहते हैं कि कम से कम अपना काम वो लोग जिम्मेदारी से करें। तीन तो जान ले लिए, एक स्कूल के पास अब सामूहिक जान लेंगे कभी, तब वो लोग मानेंगे। मतलब हर एक बात के पीछे कोई भी हिंसा होगी, हम प्रतिहिंसा करेंगे तब सरकारी तंत्र सुनेगा। सरकारी तंत्र को संवेदनशील होना होगा। इस तरीके से कैसे काम चलेगा?
देखिए, तो सरासर विभाग की सरकार की गलती है और सरकार ने जो कहा उसको जनता ने माना। उसी क्रम में विजय झा जी के बच्चों ने झंडा लगाया। जो झंडा इनको वार्ड से मिला उसी झंडे को उन्होंने लगाया, एक आगे लगाया एक पीछे लगाया। लेकिन बच्चों के मन में राष्ट्र के प्रति ऐसी और ध्वज के प्रति भावना आई कि वो झुका हुआ देख करके आंधी तूफान में वो झंडे को सीधा करने गया, जिससे क्रम में इनके घर से सटा हुआ है तार है। ये विभाग को सोचना चाहिए कि ये घर बना हुआ है, जनता रहती है यहाँ। और अभी तो यहाँ के वासी बता रहे हैं कि बगल में स्कूल के ऊपर से भी ग्यारह हज़ार का तार है। हम देख भी रहे हैं सामने राइस मिल के पास ये आठ फीट नौ फीट के हाइट पर ग्यारह हज़ार फीट का ग्यारह हज़ार वोल्ट का तार गया हुआ है। तो ये क्या कहेंगे, आक्रामकता कहेंगे विभाग का, बिजली विभाग का, और जो विभाग इसको देख रहा है उसका। तो ये विजय कुमार जो झा जी हैं, जो यहाँ बच्चों बच्चे के साथ हुआ, जिसमें ये भी पता चला हम लोगों को कि इनकी बच्ची अभी छः दिन रोज़ में बैंक में ज्वाइन करने वाली थी, तो इनके घर की स्थिति थोड़ी ठीक होती। सभी बच्चे युवा थे, पढ़े लिखे थे, लेकिन आज तो इनके घर से बच्चे जो गए गए, जो इनकी स्थिति हुई बच्चों की, वो देख करके तो ये मर्माहत है। और हम लोग यही कहेंगे, सरकार से यही मांग करेंगे कि अविलंब इनके परिवार के किसी सदस्य को एक जॉब दे और आर्थिक सहयोग करे, क्योंकि ये बच्चे जो दिवंगत हुए हैं, ये दिवंगत नहीं शहीद हुए हैं, क्योंकि उन्होंने सरकार के बातों को माना और झंडे का मान रखते हुए वो अपने परम गति को प्राप्त हुए तो शहीद हुए हैं। इन शहीदों को सम्मान मिलना चाहिए और सरकार को, राज्य सरकार को, केंद्र सरकार सरकार को संज्ञान लेते हुए, केवल डी सी साहब आए और यहाँ वायर कटवा दिए, वायर हटवा दिए, उससे काम नहीं चलेगा। इस क्षेत्र के वायर का विधिवत, और हम तो कहेंगे विभाग को कि पूरे झारखंड को देखें और ऐसी दुर्घटना न घटे, कोई अपने पुत्र को, बच्चियों को न खोए, यही हम निवेदन करेंगे। और साथ ही हम निवेदन करेंगे केंद्र सरकार को, राज्य सरकार को कि अविलंब इनको सहायता राशि दी जाए और साथ ही साथ वो बच्चों को शहीद का दर्जा दिया जाए कि जिन्होंने हमारे ध्वज का मान रखते हुए झुकने नहीं दिया, ध्वज को खड़ा करने के क्रम में, सीधा करने के क्रम में उनके साथ ऐसी घटना घटी है। तो भारतीय जनतंत्र मोर्चा यही मांग करती है कि अविलंब सरकार संज्ञान लेकर के और मान रखे, यही हमारा निवेदन है।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।